अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं पिज़्ज़ा। आप लोगों ने बाहर तो बहुत खाया होगा पिज़्ज़ा, लेकिन आज मैं आपको घर में इजी तरीके से पिज़्ज़ा बनाना बताऊंगी। इसके लिए हम लेंगे सबसे पहले एक पैन। पैन को गरम करेंगे और उसके अंदर एक पीस हम बटर का डाल देंगे। बटर का पीस डालने के बाद इसके साथ हम थोड़ी इसके अंदर सब्ज़ियाँ डालेंगे। एक प्याज को मैंने पीसेस में काट लिया है और एक शिमला मिर्च को, इसको भी मैंने पीसेस में काट लिया है और एक टमाटर लिया है, उसको भी मैंने पीसेस में काट लिया है। इन तीनों सब्जियों को हम दो तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। इसके अंदर वन टेबल स्पून हम नमक डालेंगे और हाफ़ टेबल स्पून इसके अंदर चिली फ्लेक्स डालेंगे और इन सबको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद कवर करके रख देंगे। हमें सब्जियों को जब तक हमारी सब्जियां सॉफ्ट नहीं हो जाती हमें इन्हें पकाना है। सिर्फ दो तीन मिनट तक ही हमें इन्हें पकाना है, ज़्यादा देर तक नहीं पकाना। अब हम इसको कवर करेंगे। हम तीन मिनट बाद इसको खोल कर देखेंगे। तीन मिनट बाद हम देखेंगे हमारी जो सब्जियां हैं वो सॉफ्ट हो चुकी हैं। हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करनी, बस थोड़ी ही सॉफ्ट करनी है। इस पॉइंट पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम पिज़्ज़ा बेस लेंगे। ये बाज़ार से किसी भी शॉप पर ईज़िली अवेलेबल हो जाता है। अब हम इस पर पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। अब इसके बाद हम इसके ऊपर चीज़ डालेंगे। मैंने ये मोज़रेला चीज़ ली है। चीज़ हमें ज़्यादा डालनी है क्योंकि चीज़ से बहुत अच्छा टेस्ट आता है पिज़्ज़े के अंदर। आप लोग भी चीज़ ज़्यादा डालें। चीज़ जितनी ज़्यादा होती है हमारा पिज़्ज़ा उतनी ही ज़्यादा अच्छा बनता है। पूरे बेस पर हम चीज़ को अच्छे से फैला लेंगे। अब हम इसके ऊपर सब्ज़ियाँ रखेंगे स्पून की मदद से। सब्जियों को रखना है हमें बेस के ऊपर। इसको भी अच्छी तरीके से फैलाएंगे। फिर सब्जियों को पूरे बेस पर अच्छे से फैलाना है। आप चाहें तो कच्ची सब्जियां भी लगा सकते हैं, मैंने सॉफ्ट करी हैं। और आप चाहें तो पनीर भी यूज़ कर सकते हैं। इन सब्जियों को लगाने के बाद मैं इसमें स्वीट कॉर्न भी डालूँगी। स्वीट कॉर्न भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं और आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। स्वीट कॉर्न से भी टेस्ट अच्छा आता है पिज़्ज़े का। स्वीट कॉर्न लगाने के बाद मैं इसके अंदर half tablespoon chilli flakes डालूँगी।
चिली फ्लेक्स डालने के बाद अब हम इसके ऊपर ऑरिगेनो डालेंगे। ये भी हम हाफ़ टेबल स्पून ऑरिगेनो डालेंगे। ऑरिगेनो डालने के बाद अब हम इसके ऊपर चीज़ और डालेंगे। इससे हमारे पिज़्ज़े में टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हम एक पैन लेंगे, उसके अंदर एक बटर का पीस डालेंगे। स्पून की मदद से हम बटर को पूरे पैन पर फैला लेंगे। अब हमने फैला लिया है बटर को। इसके बाद अब हम पिज़्ज़ा उठाएँगे और इसको बेक होने के लिए रख देंगे। हम 10 मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पर रख देंगे जब तक हमारी चीज़ मेल्ट नहीं हो जाती। 10 मिनट बाद हम खोल कर देखेंगे, हमारी चीज़ जो है वो मेल्ट हो चुकी है। इस पॉइंट पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और पिज़्ज़े को बाहर निकाल लेंगे। पिज़्ज़े को बाहर निकालने के बाद अब हम इसके ऊपर हाफ़ टेबल स्पून ऑरिगेनो और डालेंगे और half table spoon chilli flakes डालेंगे। अब हम इसको सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें।
और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए थैंक यू.